ये हमारे परम आदरणीय दिनेश सिंह कुशवाहा जी के दिमाग में आया कि आज हम देख रहे हैं फेसबुक पे कई कमेंटें आती हैं कि पूड़ी सब्जी और रोटी खा के हम लोग थक चुके हैं, तो कुछ विशेष खिलाया जाए। तो श्री दिनेश सिंह कुशवाहा जी ने रामनवमी के उपलक्ष्य में करीब 8000 लोगों के लिए सीरा बनाया, हलवा बनाया, जिसमें किशमिश से लेकर हर चीज़ डाल के उनकी सेवा की। और साथ में उन्होंने कहा कि भाई कुछ हटके हम करें, क्यों ना हम लोगों को फिर से रोटी खिलाएं। कई दिन हो गए हैं ऐसे गरीब लोगों ने रोटी नहीं खाई है। तो इसके लिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हम स्पेशल ऑटोमेटिक मशीन लेके आए हैं कि जिसके माध्यम से यहाँ पे हज़ारों की संख्या में रोटी बनती है और रोटी और सब्जी लोगों को पिरसी जा रही है।
इसको आप आप देखा जाए तो ये नया कॉन्सेप्ट है अहमदाबाद में हमने पहली बार इसे देखा है कि रात कैंप के अंदर रोटी खिलाई जा रही है, तो आप क्या मान रहे हैं इसको चीज़?
ये चीज़ तो हम अच्छा मान रहे हैं, लोगों का मन भी फ्रेश हो रहा है। जो जो कंटाले हुए जो लोग हैं कि भाई ये रोज़ खिचड़ी से क्या है, तो ये हटके उनका स्वाद में भी वृद्धि होती है और उनका पेट भरता है। अच्छी तरह से पेट भरने के लिए रोटी बहुत आवश्यक है। दिन में एक बार अगर रोटी मिलती है तो उस व्यक्ति का चौबीस घंटे तक पेट भरा रहता है। इसके लिए हमने ये कॉन्सेप्ट लेके आए हैं।
उत्तर भारत विकास विकास परिषद की तरफ से जिस तरह का रोटी कॉन्सेप्ट लाए हो, तो आप संदेश क्या देना चाहते हो?
हम्म। बस संदेश हम यही देना चाहते हैं कि यदि हो सके तो आप भी खिलाइए, नहीं खिला सकते तो कोई बात नहीं, सेवा हम जरूर करते रहें। जो भी संस्था है, जो भी समाज है, हम गरीब से गरीब जरूरतमंद लोगों तक पहुँचे और इस विकट परिस्थिति में, इस महामारी में हम उनकी सेवा करें।
ये व्यवस्था हमने एक 1500 आदमी से स्टार्ट की थी। पहले दिन हमने 1500 आदमी का पूरी साग बनाया था। जो वो 1500 आदमी का खाना बनाने के बाद में हमने देखा कि यहाँ परिस्थिति बहुत ज़्यादा लोगों को आवश्यक लोगों की संख्या खूब ज़्यादा है। उसको हमने धीरे धीरे बढ़ाते हुए आज 9000 आदमी का हम सुबह पूरी साग का आयोजन करते हैं। उसके साथ साथ आज एक रामवीर सिंह करके हैं जिन्होंने हमको को एक रोटी की मशीन, जब तक ये महामारी का संकट है तब तक के लिए एक रोटी की मशीन दी है। हम लोगों को आज से रोटी भी खिला रहे हैं। रोटी का एक मशीन लगाया, उसमें रोटी जो होती है जितने लोगों को रोटी दे सकते हैं उनको रोटी खिला रहे हैं। और शाम को हम नौ दस हज़ार आदमियों के लिए खिचड़ी बनाते हैं, वेजिटेबल खिचड़ी। और हमारे यहाँ दस से बारह ऐसे व्हीकल हैं। पहले दिन हमारे यहाँ दो व्हीकल थे, आज हमारे यहाँ बारह व्हीकल है। हमने एक रूट की एक व्यवस्था की है। एक चालियाँ हैं, चालियाँ का मतलब एक एक पहली चाली समझ लो पठान की चाली, बाला कुंभार की चाली, इस तरह जो चालियाँ हैं वो चालियों के नाम है। उनके जो जितने भी आगेवान हैं उनके आगेवान के तीन तीन लोगों के उसमें नाम और मोबाइल नंबर होते हैं। यहाँ से जो डिलीवरी करने जाने वाला है उस व्यक्ति का भी उसमें नाम होता है और वो सारी प्रिंटें उनको दी दी जाती है कि भाई ये नंबर की रिक्शा और ये गाड़ी आपके घर आके दे जाएगी। वो यहाँ से हमारा बंदा लेके जाता है और उनको घर पे चाली के नाके पे माल मतलब दे देता है, सब्जी और पूरी और जो भी होती है। हमने रामनवमी के दिन लोगों को, रामनवमी के दिन वो लोग अपने भगवान श्री राम का जन्मदिन था तो हमने लोगों को मतलब प्रसादी के रूप में यहाँ सूजी का हलवा लोगों को खिलाया था।
हम हनुमान जयंती के दिन यहाँ बूंदी और गांठिया लोगों को, हनुमान जयंती के दिन लोगों को बूंदी खिलाएंगे। ऐसे नए नए जो भी लोग होते हैं, कुछ लोग हमारे साथ में जुड़ते हैं और जो भी बातें होती हैं उनको हम सेट करके और सभी लोगों को उसमें जो उनकी जो भावना थी वो आज की तारीख में यदि वो पूरा नहीं कर पाते हैं तो उसको हम पूरा करने का भगवान हमें मतलब सद्बुद्धि देता है और हमारे को शक्ति देता है और हम उसको पूरा करने का पूरा पूरा प्रयत्न करते हैं। ये सारा आयोजन महेश सिंह कुशवाहा मेरे बड़े भाई हैं, वो उत्तर भारतीय विकास परिषद Gujarat के अध्यक्ष हैं। ये सारा उनके अनुदान से सारा चलता है। ये सारा कामकाज उन्हीं के कृपा दृष्टि से सारा कार्यक्रम चल रहा है।
बताइए, जिस तरह इसके अलावा और कितने सेंटर आपने बनाए हैं?
इसके अलावा हमारे चार सेंटर है। उत्तर भारतीय विकास परिषद पूरे अहमदाबाद शहर में किसी भी नाती जात की के भेदभाव बिना हर व्यक्ति को, भूखे आदमी को खाना मिले और छेवाड़ा का आदमी भूखा ना सो जाए, ये जो हमारे पीएम साहब का जो स्लोगन है उसी को हम लोगों ने भी आगे बढ़ाया है और हर व्यक्ति को खाना मिले। हमने चार सेंटर बनाया। हमारा एक सेंटर अमराईवाड़ी में चलता है, एक हमारा सेंटर असारवा विधानसभा में मेघानी नगर में चलता है और एक हमारा सेंटर यहाँ चल रहा है और एक सेंटर हमारा वटवा में चल रहा है। इस तरह हमें चार जगह से, अलग-अलग जगह से हम लोगों को भोजन का लाभ दे रहे हैं और अविरत जब तक ये क्वारंटाइन और जब तक ये मतलब ये कोरोना का जो है मतलब लॉकडाउन ये, ये रहता है इक्कीस दिन का जो लॉकडाउन, उसके आगे भी होगा तो हम भगवान से इतनी प्रार्थना करते हैं कि हमें शक्ति दे और हम सभी लोगों को उसमें मतलब पूरा कर सकें।